दिल्ली-एनसीआर में बच्चा चोरी कर अलवर में बेचने जा रहे तीन मुलजिम गिरफ्तार, अलवर के रहने वाले दो आरोपी। दिल्ली एनसीआर में फैला बच्चा चोरी का नेटवर्क, सरगना की तलाश कर रही है गुड़गांव पुलिस। दिल्ली एनसीआर में बच्चा चोर गिरोह के नेटवर्क को ध्वस्त करने के लिए गुरुग्राम पुलिस ने पूरी ताकत झोंक दी है। क्राइम ब्रांच की तीन टीमों के साथ ही डीएलएफ फेज थर्ड थाने की दो टीमें दिल्ली एनसीआर में लगातार छापेमारी कर रही हैं। मामले में अब तक पांच आरोपित गिरफ्तार किए जा चुके हैं। तीन दिन की रिमांड पर लेकर सभी से पूछताछ चल रही है। अब तक की पूछताछ के मुताबिक आरोपितों के पास से मिले दो बच्चे उन्हें किसी और ने दिए थे। इससे साफ है कि गिरोह का सरगना कोई और है। यहां बता दें कि शुक्रवार रात नाथूपुर निवासी टैक्सी चालक उमेश लोहिया की समझदारी से डीएलएफ थर्ड थाना पुलिस ने गिरोह का पर्दाफाश किया था। तीन आरोपित दो बच्चे को बेचने के लिए टैक्सी से अलवर जा रहे थे। सौदा फेल होने पर वापस दिल्ली छोड़ने के बजाय टैक्सी चालक ने आरोपितों को सीधे थाने पहुंचा दिया। आरोपित धौलाकुआं से टैक्सी में बैठे थे। आरोपितों की पहचान राजस्थान के अलवर जिले के रणजीत नगर निवासी सुरेंद्र कौर, गांव दोगड़ी निवासी हरजिंदर सिंह और दिल्ली के रोहिणी निवासी नेहा के रूप में हुई है। उनके पास से मिले दोनों बच्चे बाल कल्याण समिति को सौंप दिए गए हैं। साथ ही आरोपितों से पूछताछ के आधार पर दिल्ली से वीणा और पूजा को गिरफ्तार किया गया। पांचों से पूछताछ के मुताबिक उनका नेटवर्क दिल्ली एनसीआर में फैला हुआ है और उसके आधार पर गुड़गांव पुलिस छापेमारी कर रही है। यहाँ बता दें कि नवजात शिशुओं को चुराने वाला गिरोह का नेटवर्क दिल्ली एनसीआर में फैला है। इसे ध्वस्त करने के लिए गुड़गांव पुलिस खासी मशक्कत कर रही है। गुड़गांव के एसीपी प्रीतपाल ने बताया कि गिरोह के नेटवर्क को ध्वस्त करने के लिए कई स्तर पर एक साथ प्रयास शुरू किए गए हैं। उम्मीद है जल्द ही कई अन्य आरोपित पकड़े जाएंगे। सभी के पकड़े जाने के बाद ही साफ होगा कि गिरोह का सरगना कौन है।